24 नवंबर और 25 नवंबर का दिन तुला राशी के लोगों के लिए कैसा होने वाला है? जै माताती दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में और आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ इन दो दिनों के तुला राशी फल के बारे में ये दो दिन आपके लिए किस तरह के परिवर्तन लेकर आए हैं? किस तरह के बदलाव आपको देखने को मिलेंगे? क्या योग बनने वाले हैं? और उन योगों का परभाव आपकी दिन्चरिया पर कैसा होने वाला है? सारी जानकारी मिलेगी इस वीडियो में आपको विस्तार से इसलिए वीडियो को लास्त तक देखें चैनल पर पहली बार आएं है तो सब्सक्राइब करके जूड़ जाएं चैनल के साथ तो चलिए सबसे पहले इन दो दिनों के तिथी नक्षत्र की ही बात कर लेते हैं अब यह जो 24 नवंबर का दिन है यह शुकरवार का तो दिन है और शुकल पक्ष की सिद्ध द्वादसी दिती है इस दिन रेवती नक्षत्र है एक शुब नक्षत्रों के श्रेणी में आता है और देखें सिद्धी योग के साथ दिन की शुरुवात होगी अला कि यह योग बनेगा सुबह नो बजे तक है लेकिन जो बाकी के योग है वो इस दिन के महत्व को बढ़ा रहे हैं एक तो चंद्रमा इस दिन राशी बदल कर मीन राशी से मेश रासी में आ जाएंगे अब मेश रासी में गुरु ब्रस्पती विराजमान है जब भी गुरु और चंद्रे एक साथ होते हैं तो गजकेसरी योग का निर्मान करते हैं अब गजकेसरी योग बनने वाला है इस दिन और इस योग का जो प्रभाव है वो बहुत इश्यूब आपको मिलेगा इसके अलावा सूरिय तो विराजमान है आपके यहां दुईतिय भाव में और वो भी मंगल के साथ बैठे हुए हैं अर्मरादा नक्षत्र में अब बाकी के योगों की अगर हम देखें तो देखें इस दिन पूरा दिन सरवार सिद्धी योग बनेगा और पूरा दिन अमर इसी तिथी है आश्विनी नक्षत्र रहेगा और योग जो बन रहा है वो कुबेर का योग बन रहा है और कुबेर क्या है धन के स्वामी है उनका योग आज बना हुआ है पूरा दिन चंद्रमा मेश रासी में है तो गजगेश्री योग भी है सूरिय है व्रश्चेकराशी में है मंगल के साथ बुद के साथ इसके अलावा बना है रवियू तो ये है हमारी ग्रहों की इस्तिति अब इसी के आधार पर चलिए जान लेते हैं ये दिन आपको कैसे लाब देगा के इस तरह के रिजल्ट आपको देगा तो देखे मेश रासी के जो चंद्रमा होते हैं वो हर एक काम को आसानी से और अराम से करने की कोशिश करेंगे बहुत आशावादी रहेंगे या जाब आशा हर एक काम को करने की स्वास्ते बहुत अच्छा है स्वास्ते समंदी दिक्कते कोई नहीं दिखाए दे रहेंगी और जो आपकी दोस्त हैं उनका रुख आपके लिए सही होगी रहेगा और वो आपको खुश भी रखेंगे धन से जुड़ी हुई अगर कोई भी समस्या थी तो आज आपकी सूजबूज की वज़ा से वो मुनाफे में तब्दील हो सकती है और ये आपके लिए एक आज के लिए बहुत बड़ी खुशी की खबर होगी आपकी भर किया को अपने दिल की बात भी बता पाएंगे क्योंकि जो बातें आपको आज बतानी है ना उनको आप आज ही करें कल बहुत देर हो जाएगी कल किसी ने नहीं देगा इसलिए कहते हैं कि जो आप काम आज कर रहे हैं उसको आज के लिए ही आज ही उसको पूरा कर डाले इस जो कारोबारी हैं उनको आज कोई व्यक्ति सलहा दे सकता है लेकिन सलहा पर ध्यान रखें क्योंकि ये सलहा गलत भी हो सकती है और ये कोई करीबी ही आपको देगा जिसकी वज़य से आप परिशानी में आ जाएंगे तो आपको थोड़ा सा यहां ध्यान रखना है अपने दिम बिना कर रखनी होगी आज का दिन धन संपत्ति के मामले में अच्छा है और साथ में आपकी परिवारे किस्तितियों के साब से भी आज का दिन अच्छा होने वाला है देखिए दो पहर दो बजे से और चार बजे के बीच का समय आपके लिए बहुत लखी रहेगा और सी ग् मौकरी कर रहे हैं जो जातक हैं आज उनको अपने इच्छाओं के विरुद्वी थोड़ा सा काम करना पड़ सकता है जिसके कारण मन में कहीना कहीं चुड़ापन रहेगा लेकिन इस चुड़ापन को धूर करें और काम के दरब ध्यान दें पैतरक संपत्ति मिलने की प्रब मौर विश्वास की निव पर एक नए रिष्टे को शुरुवात कर सकते हैं तो उसके लिए अच्छा है बाकी तो दिन जो है वो उत्तम रहेगा योगों की अगर मैं बात करूँ ती कि गज केसरी योग जो है गज की ताकत रखने वाला होता है और जब भी चंदर और गुर या 25 नवंबर के बारे में तो 25 नवंबर का जो दिन है इस दिन योग कुबेर का योग बना है जो भगवान कुबेर है क्या है धनके स्वामी है और आज का दिन आपके लिए किसी बहुमूल्य वस्तु की प्राप्ती का दिन है या फिर किसी ऐसी ही संपत्ती की प्राप्ती क दिन है या कि इस तरह कि कुछ इन्वेस्टिमेंट का दिन कहा जा सकता है यानि आपकी आर्थिक इस्तिति किस तरह से स्ट्रॉंग हो सकती है ये आज की दिन भी आपके लिए बहुत डिसाइड करने की बात होगी वेपार में यदि आप कुछ योजनाई पर योजनाई रहे हैं तो उसे स्टगित कर दें क्योंकि वाहन की कुछ खराबी हो सकती है ऐसा कुछ हो सकते हैं हो सके तो आप कर सकते हैं दामपते जीवन में मदूरता बढ़ने वाली है और लवबर्ड सप्रेम के एक बहतर इंच्छन के साथ आज का दिन गुजारेंगे आज आप अप आपने साथी के साथ जादा से जादा समय वैतित कर पाएंगे फिल्म देखने की प्लानिंग कर सकते हैं या फिर आप डिनर का प्लान भी कर सकते हैं ये चीज़ें भी आपके लिए आज बड़े अच्छे से होती हुई दिखाई दे रही हैं और इसके अलावा देखिए प्लानियल साथ पर भी शाद्थी के दलास कर सकते हैं तो दिन में कई सारी चीज़ें आज बड़े अच्छे रहने वाली हैं और यह हम यह कह सकते हैं कि आज का दिन आपके जीवन में खुशियां लेकर आने वाला है और कुछ खास मित्रों को भी आज बना सकते हैं नहीं को आने वाले दिनों में जल्दी ही मिलने वाला है और इस्टूरेंट्स के लिए ठीक ठाक दिन रहने वाला है आब उपाई की बात कर लेते हैं क्या उपाई आपके लिए उत्तम रहने वाले हैं तो कोई भी बज़ुर्ग इस्तरी को सफेज चीज आप दान कर सकते हैं या फिर सफेज चीज से बना हुआ भोजन आप करा सकते हैं इससे आपकी नौकरी में बिजनिस में इनमें सम्में उनती होगी अब वो चीजें क्या हैं देखे बुजर्ग इस्तरी मैंने इसलिए का क्योंकि ये चंदर की कारक हैं गजकेसर योग बना है साथ में शुक्र की भी सफेद वस्तु क्या चावल चीनी आटा मैदा दूद इनमें से किसी वी चीज से कुछ बना कर भोजन उनको करें बहुत इच्छा रहेगा साथी चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें